इस समय शिक्षा विभाग में आपके दो तरीके के न्यूज़ जो है वो आपके चल रहे हैं। एक है कि आपका बीएड को प्राइमरी से बाहर किया जाए और दूसरा जो है आपका शिक्षक भर्ती किया जाए। आज का ही न्यूज़पेपर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं केंद्र सरकार की तरफ से जो है वो सभी राज्यों को दिशा निर्देश आदेश जारी किया गया है कि जल्द जो है वो आपके राज्य में जितने शिक्षकों के पद रिक्त हैं उस पर जो है वो जल्द शिक्षकों की भर्तियाँ एक समय सीमा के अंदर जो है वो आपकी की जाए। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप सभी लोगों को पता है कि यदि शिक्षकों के कितने पद खाली हैं उसमें यदि नाम आता है तो सबसे पहले आपका बिहार का ही आता है। बिहार में जो है वो आपके सबसे ज़्यादा शिक्षकों के पद रिक्त हैं, 1,87,000 से अधिक। और आपका दूसरा है आपका उत्तर प्रदेश, जो कि उत्तर प्रदेश में भले ही जो बाबा जी हैं वो बोले कि हमारे पास शिक्षकों की संख्या सरप्लस है, लेकिन यूपी में भी जो है वो आपके 1 लाख से अधिक जो है वो आपके शिक्षकों के पद रिक्त हैं। खुद गवर्नमेंट ने जो है वो यहाँ पर जो मतलब जवाब मांगा जाता है तो गवर्नमेंट खुद जवाब जो है वो देती है, बाकी छात्रों को भरमाने के लिए जो है बोल देती है कि हमारे पास शिक्षकों की संख्या जो है पर्याप्त है। बाकी यहाँ पर हम देख सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है सभी डिटेल में जो है वो देखेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि केंद्र सरकार ने राज्यों से कहा है कि स्कूलों में खाली पड़े शिक्षकों के पदों को जो है वो समयबद्ध तरीके से जो है भरा जाए। और केंद्र सरकार चाहती है कि नई शिक्षा नीति के तहत जो छात्र शिक्षक का अनुपात 3:1 होता है उसके अनुपात पर जो है वो आपके शिक्षकों की नियुक्तियाँ जो है वो आपकी की जाए। अब यहाँ पर सोचेंगे कि केंद्र सरकार जो है वो शिक्षकों के प्रति क्यों इतना मतलब पिघल रही है कि शिक्षकों के पदों पर जो है वो आपकी भर्ती की जाए और यहाँ पर क्या है कि समय सीमा के अंदर की जाए, मतलब समयबद्ध की जाए, ऐसा नहीं है कि आप कभी भी करिए। तो देखिए ये सब जो भी पिघलने का कारण है वो है आपका अगले साल का 2024 का लोकसभा इलेक्शन, क्योंकि 2000 अगले साल ही आपका चुनाव है, तो अगले साल तो आपका वैकेंसी आएगा तो कोई वोट पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसलिए यहाँ पर क्या है कि 2023 में जो है आपका नोटिफिकेशन वगैरह जारी किया जाए, स्टार्ट किया जाए, ताकि इलेक्शन में जो है वोट बैंकिंग बहुत अच्छे तरीके से बने। तो देखिए गवर्नमेंट का जो है मेन मोटिव जो होता है वो आपका यही है कि इलेक्शन में जो है अच्छा खासा वोट बैंकिंग जो है वो आपका की जाए। बाकी यहाँ पर देखिए क्या है कि यहाँ पर आगे देखेंगे तो शिक्षकों के पद कितने रिक्त है यहाँ पर बताया गया है और कौन कौन से राज्य में कितने पद है यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो जो टोटल आपके पद स्वीकृत हैं वो है आपके 62 लाख, मतलब पूरा केंद्र शासित प्रदेश हो, सेंट्रल गवर्नमेंट की टीचर की वैकेंसी हो या फिर जो आपकी राज्य वगैरह को हो, इसमें तो आपके 62 लाख बताए गए कि 62 लाख पद जो है वो आपके स्वीकृत हैं, जिसमें से जो है वो आपके यहाँ पर देखेंगे तो 9.8 लाख, मतलब आपका यहाँ पर आप देखेंगे तो लगभग 9,80,000 से अधिक जो है वो आपके सरकारी स्कूलों में जो है वो शिक्षकों के पद रिक्त है। मतलब लगभग जो है आप 10 लाख समझ सकते हैं कि 10 लाख जो है वो आपके शिक्षकों के पद जो है वो यहाँ पर रिक्त है। मतलब सिर्फ शिक्षा विभाग में जो है वो 10 लाख पद शिक्षकों के पद जो है वो आपके रिक्त हैं। आगे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया कि कक्षा 1 से 8 तक के लिए जो है वो आपके 7,40,000 से अधिक जो है वो आपके शिक्षकों के पद रिक्त हैं, जो कि सबसे ज़्यादा आप देखेंगे तो गवर्नमेंट की प्राइमरी स्कूल और जो आपका मिडिल स्कूल होता है सबसे ज़्यादा प्राइमरी, फिर उसके बाद मिडिल स्कूल ही आता है। तो 7,40,000 से अधिक जो है वो आपके प्राइमरी मतलब प्रारंभिक कक्षा 1 से 8 तक के लिए शिक्षकों के पद रिक्त हैं। और यहीं पर आप नीचे देखेंगे तो 9 से 10 के लिए जो है मतलब माध्यमिक स्तर पर जो विद्यालय होते हैं तो उनमें जो है वो आपके 1,60,000 जो है वो आपके शिक्षकों के पद रिक्त हैं। और वहीं आप उच्च माध्यमिक देखेंगे कक्षा 11-12 में तो लगभग जो है वो आपके 92,000 से अधिक जो है वो आपके शिक्षकों के पद जो है वो आपके रिक्त हैं। तो आप यहाँ पर शिक्षकों की रिक्तियाँ जो है वो आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर यह भी बताया गया कि जो केंद्रीय विद्यालय होते हैं, शायद आपको ना पता हो, लेकिन केंद्रीय विद्यालय क्या होता है कि जिस तरीके से रूम रेंट लेकर विद्यार्थी प्रिपरेशन करते हैं तो उसी तरीके से रूम रेंट पर जो है वो आपके 258 जो है वो केंद्रीय विद्यालय चलते हैं। तो यहाँ पर सरकार की तरफ से बोला गया है कि इनके लिए जल्द मतलब गवर्नमेंट की जो मतलब जो गवर्नमेंट का स्कूल है उसको जो है यहाँ पर बनाया जाए, मतलब जो भवन वगैरह है उसका जो है यहाँ पर निर्माण किया जाए, क्योंकि 258 केंद्रीय विद्यालय जो है आपके दूसरे के रूम पर जो है मतलब रूम भाड़ा लेकर जो है वो यहाँ पर चलाया जाता है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सबसे ज़्यादा रिक्तियाँ हैं और किस राज्य में आपकी वैकेंसी आ सकती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा आपका बिहार है 1,87,000, दूसरा है आपका उत्तर प्रदेश 1 लाख से ज़्यादा, और तीसरा यहाँ पर देखेंगे तो झारखंड है जो कि करीब 77,000 पद यहाँ पर बताए गए हैं। और उसके बाद जो है आपका पश्चिम बंगाल जिसमें जो है आपके 55,000, और उसके बाद आता है आपका मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में 69,000, और फिर उसके बाद आता है आपका छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में जो है आपका 38,692 यहाँ पर पद जो है आपके रिक्त हैं। तो कहीं ना कहीं इन स्टेट के जितने भी विद्यार्थी हैं, हालांकि जो आपका सुपर टीटी यूपी का होता है इसमें तो सभी राज्य के विद्यार्थी आ जाते हैं, लेकिन जो यहाँ पर बिहार का आप देखेंगे तो बिहार का 1,87,000 पद है रिक्त है। फिर उसी तरीके से जो आपका झारखंड है, झारखंड का आपका 77,000 पद रिक्त है। तो इसमें क्या होता है कि इन लोग दूसरे स्टेट के लोगों को जो है एलिजिबल नहीं करते हैं, और मान लीजिए और स्टेट में एलिजिबल करते हो तो वो पता नहीं है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि बिहार में और झारखंड वगैरह में तो झारखंड से जो 10वीं की पढ़ाई किया है वही यहाँ पर जो झारखंड की वैकेंसी वगैरह आएगी उसमें जो है एलिजिबल हो पाएंगे। तो कहीं ना कहीं इन राज्य के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए थोड़ा सा गुड न्यूज़ है। और बाकी यहाँ पर नॉर्मल सी बात है, आप लोग तो पहले से ही वेट कर रहे होंगे और इसके बारे में जो है आप इंतजार वगैरह कर रहे होंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये देखिए, तो आप सोचेंगे कि वैकेंसी नहीं आएगी, तो नॉर्मल सी बात है हम भी यही सोचेंगे कि वैकेंसी नहीं आएगी, लेकिन इतना बता दें कि अगले साल जो है क्या है आपका 2024 में लोकसभा इलेक्शन, तो इसलिए आपकी मैक्सिमम चांस यही है कि 2023 में, मैं ये नहीं कहूँगा कि आज हम वीडियो बना रहे हैं तो आज शाम को जो है आपको वैकेंसी देखने को मिले, बाकी इतना कन्फर्म है कि 2023 के किसी भी महीने में जो है वो आपकी वैकेंसी आ जाएगी। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सभी राज्य की वैकेंसी एक ही बार आएगी। मान लीजिए किसी का अप्रैल के बाद मई में आता है, तो किसी का जून में आता है, तो किसी का जुलाई में आता है, तो किसी का अगस्त में, किसी का अक्टूबर में, या फिर किसी का नवंबर में। लेकिन इतना आप ध्यान रखिएगा कि 2024 के लोकसभा इलेक्शन से पहले जो है वो आपको एक बार जो है वैकेंसी का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और आपको फॉर्म भरने का मौका जो है वो मिलेगा। भले ही एग्जाम जो है वो आपका इलेक्शन के बाद हो, ज्वाइनिंग आपका इलेक्शन के बाद हो, लेकिन इलेक्शन से पहले जो है वो आपको इसका नोटिफिकेशन जो है वो देखने को मिलेगा। क्योंकि शिक्षक भर्ती की बात करें तो हर एक राज्य में जो है मतलब सेम जो है वो आपका जो है वो रवैया है गवर्नमेंट की तरफ से। बहुत लंबा समय हो गया है कि गवर्नमेंट जो है वैकेंसी नहीं कर रही है और मतलब पदों पर रिक्तियां भी जो है वो आपके बहुत ज़्यादा हैं। बहुत सारे लोग सोचेंगे कि ठीक है केवल अखबार में ही वैकेंसी आता है, तो ये तो बिल्कुल सही बात है, केवल अखबार में ही वैकेंसी आता है, लेकिन 2024 का लोकसभा इलेक्शन है तो आपको हकीकत में भी जो है वो आपको वैकेंसी जो है वो देखने को मिलेगी। और बाकी यहाँ पर बता दें कि जितने भी लोग जो हैं वो CTET July 2023 आप सोचेंगे कि इलाहाबाद हाईकोर्ट में तो केस कर दिया गया है, बीएड वालों का रोका गया है कि इनका परिणाम वगैरह न जारी किया जाए, तो फिर कैसे CTET July 2023 होगा। देखिए यहाँ पर क्या है कि केंद्र सरकार का मैटर है और अगले साल आपका 2024 का लोकसभा इलेक्शन है, तो और यहाँ पर क्या है कि आपका सुनवाई जो कुछ भी है सुप्रीम कोर्ट वगैरह में सबका सुनवाई कर लिया गया है, मामला जो है मतलब फैसला जो है वो आपका सुनिश्चित रखा गया है। कभी भी जो है वो आपका मीटिंग करने के बाद जो है फाइनल डिसीजन वगैरह दे दिया जाएगा, तो इसमें बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो इसलिए आप CTET July 2023 में जो है बहुत अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करते रहिए।
कभी भी आपका मामला क्लियर होता है या फिर मान लीजिए मामला क्लियर भी नहीं होता है और CBSE चाहे कि CTET का नोटिफिकेशन जारी करे तो कर सकती है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि मैटर आपका चलता रहता है, फिर भी जो है वो आपका नोटिफिकेशन वगैरह जो है वो आपका आता रहता है। बस यही लिखा रहता है कि कोर्ट के अधीन रहेगा, जो कुछ भी कोर्ट वगैरह का डिसीजन है यदि उलट पलट हो तो आप जो है वो सहने के लिए तैयार हो। बाकी UPTT का भी एग्जाम संभवतः मैक्सिमम चांस है कि आपका हो जाएगा, क्योंकि नया चयन आयोग बना है और यूपी में जो है वो आपका कोर्ट केस वगैरह जो है गवर्नमेंट कोई मतलब उतना ध्यान नहीं रखती है कि कोर्ट होगा या फिर कोर्ट केस वगैरह क्या करेगा, क्योंकि यूपी का गवर्नमेंट थोड़ा सा अपने अलग रूट में है, मतलब कोर्ट वगैरह का भी जो है बात यूपी गवर्नमेंट जो है वो नहीं मानती है। तो जैसे यूपी में जो है नया चयन आयोग जो है बहुत तेज़ी से अपना काम कर रहा है, जैसे इसका गठन वगैरह हो जाएगा तो आपको जो है UPTT 2023 का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद जो है UPTT होगा तो उसका मतलब मान लीजिए कि आपका UPTT 2023 का रिजल्ट आता है, उसके बाद ही जो है आपको सुपर TT का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, क्योंकि भले ही गवर्नमेंट कहे कि हमारे पास शिक्षकों की संख्या पर्याप्त है, लेकिन अगले साल क्या है 2024 का लोकसभा इलेक्शन, और यूपी में क्या हुआ है कि 2018 के बाद जो है वो शिक्षक भर्ती हुआ ही नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि इतना लंबे समय के बाद शिक्षक भर्ती नहीं हुआ है। फिर उसके बाद पता नहीं किस तरीके से गवर्नमेंट करी कि हमारे पास जो है वो शिक्षकों की संख्या पर्याप्त है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे टीचर जो है हर साल रिटायर होते हैं, बहुत सारे टीचर जो है वो अलग अलग मतलब और इससे अच्छा एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद प्रमोशन पा जाते हैं। तो कहीं ना कहीं आपकी शिक्षक भर्ती सुपर टीटी आना ही ये जो है वो आपका कंफर्म है। DSSSB भी उसी तरीके से है, जो दिल्ली शिक्षा मंत्री हैं उन पर थोड़ा सा मतलब मुसीबत आ गया है, वो जेल वगैरह है। जैसे उनका मतलब इधर से मामला आपका सॉल्व वगैरह होता है तो आप सभी लोग को पता है कि DSSSB में भी जो है वो आपके 16,000 से अधिक जो है वो आपके शिक्षकों का पदों पर जो है वो रिक्तियाँ आपको देखने को मिला था। तो कहीं ना कहीं इसके लमसम जो है वो आपको नोटिफिकेशन भी जो है वो देखने को मिलेगा। बाकी बिहार का सातवें चरण का शिक्षक बहाली हमने ऊपर बता ही दिया कि आपके जो है वो आपके 1,87,000 जो है वो आपके शिक्षकों के पद जो है वो आपके रिक्त हैं। तो कहीं ना कहीं 2024 का लोकसभा इलेक्शन से पहले जो है वो आपको बहुत बड़े स्तर पर जो है शिक्षकों की भर्ती का जो है नोटिफिकेशन देखने को मिले। तो बाकी आप शिक्षक जगत से आप जुड़े हैं तो Right to Education Sonbhadra platform को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो कोई भी अपडेट इन्फॉर्मेशन वगैरह होता है हम जो है वो शेयर कर देते हैं। बाकी बता दें टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, PDF notes वगैरह जो है वो हम हर एक चीज़ जो है वो आपके एग्जाम से संबंधित जो है वो हम यहाँ पर शेयर कर देते हैं। बाकी CTET July 2023 वाले और UPTT 2023 वाले जो है आप अपना पूरा ध्यान जो है वो अपने एग्जाम पर लगाइएगा। कोर्ट केस वगैरह हो और नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है या फिर कौन क्या बोला है, उन सभी चीज़ों को जो है वो आप इग्नोर करिएगा, क्योंकि यदि वैकेंसी आ जाती है तो फिर आप इधर उधर जो है करते रह जाएंगे, कुछ भी जो है वो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। आप CTET या फिर जो है आप UPTT की तैयारी करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से करते हैं, तो आपको सुपर TT में भी जो है 100% जो है वो आपको मतलब बेनिफिट जो है वो आपका मिलेगा। आप सुपर TT का भी जो सिलेबस है वो भी देख लीजिएगा और बाकी आप CTET और UPTT का भी सिलेबस देख लीजिएगा। आपका CTET और UPTT का जो है वो आपका 100% जो है वो आपका सुपर TT में मर्ज हो जाएगा। मतलब यहाँ पर क्या है कि आपको सुपर TT के लिए और पढ़ना पड़ेगा, लेकिन आप CTET और UPTT का बहुत अच्छे तरीके से तैयारी किए हैं तो आपको सुपर TT में भी जो है काफ़ी ज़्यादा फायदा जो है वो मिलेगा। तो यही अपडेट है। बाकी आप समझ गए होंगे कि क्या होगा क्या नहीं होगा। बाकी आप अपनी पूरी पूरी पढ़ाई जो है आप अपना मतलब पूरा ध्यान जो है आप अपनी पढ़ाई पर लगाए रहेगा। बाकी जो कोई भी अपडेट आएगा हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.